हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Achievers Edge पे। आज के सेशन में डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs और देखेंगे कि हमारे एग्जामिनेशन में उन Current Affairs से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहली न्यूज। तो पहली न्यूज है Fitch Solution projects India GDP growth rate for financial year 2022 to 9.5%। तो फिच एक इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी है और इसने भारत की जो जीडीपी का अनुमान लगाया है वो कितना लगाया है, 9.5%। तो इसने जो भारत की जीडीपी का अनुमान है वो कम आंका है। यानी पहले अगर बात करें, पहले इसने 11% रेटिंग करी थी, अब 11% से कितनी कर दी, 9.5% कर दी। और ये 9.5% रेटिंग जो है ये कम क्यों करी है, तो हमें पता ही है कि अभी हाल ही में पूरे भारत में क्या लग गया, लॉकडाउन लग चुका है, मैक्सिमम स्टेट्स पे लॉकडाउन लगा हुआ है, जिसकी वजह से भारत का जो व्यापार है, बिजनेस है, उस पर असर पड़ा और number of corona virus cases भी बढ़ गए हैं। तो इस वजह से यहाँ पर क्या हुआ, भारत का जो व्यापार है वो क्या हुआ, अफेक्ट हुआ। और जब व्यापार अफेक्ट हुआ तो ऑब्वियसली बात है कंट्री की जीडीपी भी क्या होगी, अफेक्ट होगी। जीडीपी की अगर हम बात करें, जीडीपी का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो जीडीपी जो होती है वो कंट्री के व्यापार को शो करती है। अगर कंट्री का व्यापार बढ़ेगा तो कंट्री की जीडीपी बढ़ेगी, लेकिन अगर व्यापार गिरेगा तो ऑब्वियसली बात है कंट्री की जीडीपी गिरेगी। तो हमारी कंट्री की जीडीपी एक्चुअल में भी गिर रही है और इसी सिनेरियो को देखते हुए जो इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज हैं उन्होंने भी अनुमान लगाया है कि जब ये साल खत्म होगा तो भारत की जो जीडीपी रहेगी वो कितनी रहेगी, 9.5%। ठीक है, तो देखिए यहाँ लिखा भी है अप्रैल 2021 से लेकर मार्च 2022 तक जो पूरे साल की जो भारत की जीडीपी का अनुमान लगाया कितना लगाया, 9.5%। जिस प्रकार से वैक्सीनेशन हो रहा है या जो भी आगे गवर्नमेंट स्टेप ले रही है उसके बेसिस पे ये क्या करती है, अपनी रेटिंग चेंज करती रहती है। मान लो केसेस अभी और बढ़ गए या मान लो 2-3 महीने लॉकडाउन और बढ़ गया तो ऑब्वियस सी बात है कि रेटिंग और कम कर देगा। या मान लीजिए लॉकडाउन खुल गया और वैक्सीनेशन तेजी से हो गया और पूरा व्यापार फिर से खुल गया तो ये रेटिंग बढ़ा भी सकता है। तो ये टाइम टू टाइम अपनी रेटिंग चेंज करता रहता है। इसने जब स्टार्टिंग के ईयर में 12.8 रेटिंग करी थी, मतलब 12.8% अनुमान लगाया था, रेटिंग मतलब रेटिंग नहीं करी थी, मतलब अनुमान लगाया था, ठीक है ना, कि अनुमान लगाया था कि इतना होगा, फिर इतने कम कर दिया 11%, अब कितना कर दिया 9.5%। ठीक है, तो ये टाइम टू टाइम चेंज करता रहता है और हमें न्यूज देखते रहना है और उसके हिसाब से हमें चेंज भी करते रहना है। तो अब क्या हो गया, 9.5%। अप्रैल में भी ये न्यूज में था, अप्रैल में भी अगर बात करें फिच न्यूज में था और फिच ने जो भारत की रेटिंग करी थी, भारत को की जो रेटिंग क्या होता है, रेटिंग का मतलब ग्रेड देना। जैसे फॉर एग्जांपल हम जब स्कूल में परफॉर्म करते थे तो हमें ग्रेड मिलते थे, तो हमारी कंट्री के व्यापार या बिजनेस के बेसिस पे जो ये इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी है ना, ये ग्रेड प्रोवाइड करती हैं, रेटिंग प्रोवाइड करती हैं। और उस रेटिंग के बेसिस पे क्या होता है, हमसे और भी कंट्रियां दोस्ती करती हैं। दोस्ती मतलब कि हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करती हैं। अब ऑब्वियस सी बात है कि आप देखते होंगे कि जिनके जिनके मार्क्स अच्छे आते थे स्कूल में, उनके लोग ज्यादा दोस्त बनते थे।
तो ऐसे ही है कि जिनकी रेटिंग अच्छी होती है, ये इंटरनेशनल रेटिंग अगर अच्छी कर देते हैं तो और भी जो कंट्री हैं वो क्या करने लगती हैं, उस कंट्री में इन्वेस्टमेंट करने लगती हैं। बट इसने जो इंडिया की रेटिंग करी है वो क्या करी है, इंडिया की रेटिंग जो इसने करी है वो नेगेटिव करी है। और नेगेटिव और नेगेटिव जो इसने, अम, रिमार्क दिए हैं वो क्या दिए हैं, माइनस ट्रिपल बी। क्या रिमार्क है, माइनस ट्रिपल बी। तो इसने अभी हाल ही में इंडिया की रेटिंग करी है माइनस ट्रिपल बी और नेगेटिव आउटलुक रखा है, ठीक है। तो, अ, ये जो रेटिंग है एक तरीके की ग्रेड है और इन ग्रेड्स के बेसिस पे क्या होती है, इन्वेस्टमेंट होती है, ठीक है, भरोसा बनता है। तो आपको याद रखना है कि फिश एक इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी है। फिश की स्थापना हुई थी 1913 में और इसका जो हेडक्वार्टर है, इसका जो हेडक्वार्टर है फिश का वो कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में, ठीक है। आइए अब देखते हैं अगली न्यूज। तो हाँ, तो ये, ये क्वेश्चन हमारे पेपर में बन सकते हैं कि क्या हाल ही में जीडीपी अनुमानित, अनुमान लगाया है 9.5%, भारत की क्या रेटिंग करी है तो माइनस ट्रिपल बी करी है, नेगेटिव आउटलुक रखा है। फिश 1913 में स्थापित हुआ था और न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। नेक्स्ट, हाल ही में अभी अगर हम बात करें जो ओडिशा के सीएम है नवीन पटनायक, तो आपको ये नाम याद रखना है कि ओडिशा के सीएम कौन है, नवीन पटनायक जी। तो नवीन पटनायक जी ने ये डिक्लेयर किया है कि जो जर्नलिस्ट हैं उन्हें फ्रंट लाइन कोविड वॉरियर माना गया है, ठीक है। जो जर्नलिस्ट हैं, अ, जो न्यूज़ हमें बता रहे हैं, उन्हें अगर बात करें उन्हें कोविड फ्रंट लाइन वर्कर्स में रखा गया। तो जो उड़ीसा के जर्नलिस्ट हैं उनके लिए एक स्कीम लॉन्च करी है सीएम नवीन पटनायक जी ने। क्या स्कीम है देख लेते हैं, आइए पढ़ते हैं। देखिए, state government of Odisha under chief minister Naveen Patnaik had declared working journalist of the state as front line Covid warriors. एक स्कीम थी जिसका नाम था गोपा बंधु सांबादिक, गोपा बंधु सांबादिक स्वास्थ्य बीमा योजना। और ये जो गोपा बंधु सांबादिक स्वास्थ्य बीमा योजना है ये 2018 में उड़ीसा में लॉन्च हुई थी। और ये जो गोपा बंधु सांबादिक स्वास्थ्य बीमा योजना है ये वहां के जो वर्किंग जर्नलिस्ट है उनके लिए थी। तो इस, इस स्कीम के अकॉर्डिंग, इस स्कीम के अकॉर्डिंग उन्हें उनका 2 लाख का ऑटोमेटिक क्या था, हेल्थ इंश्योरेंस था कि जो भी जर्नलिस्ट होगा स्टेट में उसका ऑटोमेटिक सरकार की तरफ से क्या होगा, 2 लाख का हेल्थ इंश्योरेंस होगा। अब उस 2 लाख के हेल्थ इंश्योरेंस को बढ़ा के कितना कर दिया गया, 15 लाख का कर दिया गया। देखिए लिखा भी है, now Odisha has also announced an ex gratia of 15 lakh for next of kin journalist who die of COVID-19 while performing their duty. तो मतलब वही जो अभी हाल ही में जिनका निधन हो गया है अपनी, अ, अपनी ड्यूटी में, ठीक है ना, जर्नलिज्म परफॉर्म करते हुए, उनके स्टेट के जो जर्नलिस्ट होंगे उन्हें 15 लाख का क्या दिया जाएगा, इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा। मतलब 15 लाख के, अ, अगर बात करें एक्स ग्रेशिया अमाउंट प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है।
तो यहाँ पे अगर बात करें मतलब कि जो उनके रिलेटिव्स हैं ना, उन्हें ये 15 लाख रुपए दिए जाएंगे। जनरली अगर बात करें इंश्योरेंस की अमाउंट इन्होंने नहीं बढ़ाई है, थोड़ा फिर से एक बार देख लेते हैं। जो हेल्थ इंश्योरेंस है वो 2 लाख का ही है, बट जो, बट जो भी जर्नलिस्ट की डेथ हुई है इस, अ, कोविड नाइन्टीन की वजह से अपनी ड्यूटी परफॉर्म करते हुए, उनके रिलेटिव्स जो हैं उन्हें 15 लाख रुपए, रिलेटिव मतलब कि जो उनके माँ बाप हैं या उनकी वाइफ है, उन्हें 15 लाख रुपए दे दिए जाएंगे, ठीक है ना, इसी स्कीम के तहत। तो I hope आपको ये क्लियर होगा कि, अ, जो सीएम नवीन पटनायक है उन्होंने किस तरीके की स्कीम यहाँ पे लॉन्च करी है। तो 2018 से ये स्कीम चल रही है, बट यहाँ पे उन्होंने 15 लाख रुपए एक्स ग्रेशिया अनाउंस किया हुआ है। तो बात कर लें उड़ीसा की, तो कोई बता सकता है कि उड़ीसा के गवर्नर कौन है? कोई बता सकता है कि उड़ीसा के गवर्नर कौन है? तो उड़ीसा के जो गवर्नर हैं उनका नाम है गणेशी लाल। कौन है? गणेशी लाल जो हैं उड़ीसा के गवर्नर हैं, और उड़ीसा की जो कैपिटल है वो भुवनेश्वर है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज। ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसे अगर बात करें वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करिए। World longest pedestrian, world longest pedestrian suspension bridge Arauca 516 unveiled in Portugal. तो अगर बात करें पोर्टुगल में अभी हाल ही में एक सबसे लंबा ब्रिज बनाया गया, ठीक है, ये वर्ल्ड का सबसे लंबा पेडेस्ट्रियन ब्रिज है। पेडेस्ट्रियन ब्रिज समझ रहे होंगे, जिसपे आप सिर्फ चल सकते हो, जहां पे मतलब गाड़ियां पास नहीं हो सकती हैं। एक ब्रिज, दो ब्रिज जो होते हैं जहां पे अगर बात करें गाड़ियां भी पास होती है और लोग भी पास होते हैं, बट ये जो ब्रिज है आप देख रहे होगे ये झूलेलाल जैसा ब्रिज है, सस्पेंशन ब्रिज है, और ये पेडेस्ट्रियन ब्रिज है कि आप एक जगह से दूसरी जगह पैदल चल के जा सकते हो। तो ये 500, ये देखिए इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। Arauca Bridge 516, 516, the world longest pedestrian suspension bridge and was officially inaugurated on 2nd May 2021 northern Portugal. तो पोर्टुगल में ये ब्रिज बनाया गया है। The steel and concrete suspension bridge is a 1693 feet, यानी 516 मीटर लंबा है। ये जो है इसकी जो लंबाई है वो 516 मीटर की है, ठीक है। और जो गहराई है वो प-, जो गहराई है इसकी वो कितनी है, 175 मीटर की। अबव पाइवा रिवर, एक पाइवा रिवर है पोर्टुगल में, वहां पर अगर बात करें ये ब्रिज बनाया गया है, ठीक है। ये देखिए वाई शेप में ये इस तरीके से ये ब्रिज इस तरीके से यहाँ पे कनेक्ट किया गया। It is a hanging metal walk away bridge, walk, walkway bridge which is supported by two V-shaped concrete towers and suspended from cables. तो अगर आपसे पूछा जाए, ये पेपर में क्या ये जीके का एक सबसे बड़ा क्वेश्चन बन चुका है कि विश्व का सबसे बड़ा पेडेस्ट्रियन लॉन्गेस्ट सस्पेंशन ब्रिज कौन सा है, तो विश्व का सबसे बड़ा पेडेस्ट्रियन सस्पेंशन जो लॉन्गेस्ट ब्रिज है वो अरौका पा-, अरौका है। और अरौका ब्रिज जो है ये 516 मीटर का है, कहां पर है, पोर्टुगल में, ठीक है। इससे पहले अगर बात करें स्विट्जरलैंड में एक ब्रिज था, स्विट्जरलैंड का जो, अ, स्विट्जरलैंड में एक ब्रिज है वो फर्स्ट फर्स्ट स्पॉट पे था, 494 मीटर का ब्रिज है और इसका नाम था चार्ल्स ब्रिज। चार्ल्स ब्रिज, ठीक है ना। चार्ल्स ब्रिज अगर बात करें, वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट पेडेस्ट्रियन ब्रिज था, वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट सबसे बड़ा पेडेस्ट्रियन सस्पेंशन ब्रिज था। लेकिन अब जो है ये पोर्टुगल का जो अरौका ब्रिज है ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा पेडेस्ट्रियन सस्पेंशन ब्रिज बन गया। कितने मीटर का? 516 मीटर का लंबाई है और 175 मीटर की गहराई है, ठीक है। आई होप ये क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। Bengaluru slipped to 40th spot globally in Knight Frank Global Prime Property Index for quarter one of 2021। तो बेंगलुरु जो है वो 40वें स्पॉट पर आ गया। यानी क्या हो गया एक्चुअली इस न्यूज का मतलब ये है कि एक, एक, एक रिपोर्ट निकाली गई Knight Frank Global Prime Property Index. तो जो प्राइम लोकेशन है वहां पर प्रॉपर्टी के जो रेट्स हैं वो क्या होते हैं, बढ़ते हैं। जैसे हम जाते हैं ना कि भाई दिल्ली में प्रॉपर्टी के रेट बड़े होंगे, मुंबई में प्रॉपर्टी के रेट बड़े होंगे, बेंगलुरु में प्रॉपर्टी के रेट बड़े होंगे, ऑब्वियस सी बात है। बट अगर बात करें ग्लोबल लेवल पे अगर देखें तो इनके जो रेट हैं वो पहले के मुकाबले कम हो गए हैं। पहले के मुकाबले कम क्यों हो गए? ऑब्वियस सी बात है कि ये लॉकडाउन लगना या अगर बात करें बहुत सारे लोगों की जॉब जाना, जीडीपी का कम होना, जब ऑब्वियस सी बात है जीडीपी कम होगी, लॉकडाउन लगेगा, बिजनेसेस लॉसेस में जाएंगे, तो बहुत सारे लोग क्या होंगे, बेरोजगार होंगे या उनकी जो परचेजिंग पावर है कम होगी। तो ऑब्वियस सी बात है कि पहले जिस रेट पे डिमांड हो रही होगी वहां पे प्रॉपर्टी की, अब उस रेट पे डिमांड नहीं हो रही है, तो उनके जो प्राइसेस हैं वो क्या होने लगते हैं, कम होने लगते हैं, ठीक है ना। जब डिमांड नहीं होगी, सप्लाई ज्यादा होगी, तो वहां पे क्या होने लगते हैं, प्राइसेस कम होने लगते हैं। तो वही चीज है, बेंगलुरु क्या है, फोर्टियथ स्पॉट पर आ गया। तो फोर्टियथ यानी देख पूरी पूरी न्यूज को फिर से पढ़ते हैं। बेंगलुरु है स्लिप्ड फोर पोजीशन, फोर यानी चार पोजीशन नीचे गिर गया। पहले इसकी रैंक 36 थी ऑल ओवर द वर्ल्ड में, ये, अ, ग्लोबल लेवल पे 36 रैंक पे था प्रॉपर्टी इंडेक्स पे, लेकिन अब क्या हो गया, फोर्टियथ रैंक पर आ गया। अमंग 46 ग्लोबल सिटीज, तो जो विश्व की 46 ग्लोबल सिटीज हैं उनमें बेंगलुरु जो है अब फोर्टियथ रैंक पर आ गया। In the prime global cities index quarter one of 2021 release, uh, it, the report is released by real estate consultant Knight Frank. एक रियल एस्टेट कंसल्टेंट है नाइट फ्रैंक, उसने ये रिपोर्ट जारी करी है। Bengaluru saw fall of 2.7% year on year, तो ईयर ऑन ईयर 2.7% जो प्रॉपर्टी के रेट है वो क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं। अदर देन अगर बात करें Indian cities included New Delhi and Mumbai, तो न्यू दिल्ली की जो रैंक है वो 32 है और मुंबई की 36 है। लेकिन अगर बात करें इन्होंने भी, अगर बात करें to witness negative growth in prime residential price, तो इनकी भी जो प्रॉपर्टी के प्राइसेस हैं वो कम हुए हैं, ठीक है ना।
अब अगर हम बात करें, देखिए इन, ये इनकी जो रैंक शिफ्ट हुई है वो एक से ही शिफ्ट हुई है। पहले जो न्यू दिल्ली की रैंक थी 31 थी, वो मुंबई की रैंक 35 थी, तो वो 35 से 36 हो गई मुंबई की, और न्यू दिल्ली की 31 से 32 हो गई। तो प्रॉपर्टी के जो रेट है वो कम हुए हैं। और अगर आप अभी फिर दिल्ली जाओगे भी ना तो आपको, या दिल्ली में रहोगे भी तो आपको भी अगर बात करें रेंट जो है वो कम हो जाएगा, या आपको पहले के मुकाबले थोड़ा रेंट कम आपको ऑफर किया जाएगा, क्योंकि वही बात है कि उस रेशियो में डिमांड नहीं है जो पहले हुआ करती थी। बात कर ले थ्री चाइनीज सिटी, तीन जो चाइना की सिटीज हैं वो टॉप पर हैं। एक है शेंजेन, फिर दूसरी है शंघाई और तीसरी है Guangzhou. Lead the index in quarter one of 2021 with Shenzhen registering the strongest growth of 18.9% in the price. तो जो शेंगेन में जो प्राइस है प्रॉपर्टी के वो 18.9% से बढ़ रहे हैं, ठीक है ना। और सब, और अगर बात करें न्यूयॉर्क की बात करें, New York which is among the world top metropolis was the weakest performing market, ranked at 46 spot with the negative of 5.8% growth. यानी अगर बात करें न्यूयॉर्क में प्रॉपर्टी जो है वो बेंगलुरु, बेंगलुरु की प्रॉपर्टी से भी क्या है, उनके जो प्राइसेस हैं वो कम हो रहे हैं, ठीक है ना। यानी देखो सबसे जो लास्ट में कौन है, न्यूयॉर्क है। सबसे जो वीकेस्ट है न्यूयॉर्क है, कि न्यूयॉर्क में जो प्रॉपर्टी है उनके रेट काफी तेजी से क्या हो रहे हैं, गिर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि वही बात है, उस, मैंने बताया कि प्राइसेस क्यों गिर रहे हैं, क्योंकि डिमांड कम है और सप्लाई ज्यादा है। Prime residential property defined as the most desirable and most expensive property in a given location or generally defined as the top 5% of house market by value. Prime Global Cities Index is a valuation-based index tracking the movement in prime residential price in local currency across the 45 cities worldwide. तो आपको यही याद रखना है कि प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स ने Knight, sorry, Knight Frank Global Prime City Index ने भी अगर हाल ही में, अ, जो रैंक है बेंगलुरु की क्या रखी है, फोर्टीएथ रखी है। इस, ये जो फोर्टीएथ स्पॉट पे बेंगलुरु पहुँचा है, पहुँचा है, ये 4 स्पॉट नीचे गिर गया है, ठीक है। और न्यू दिल्ली की रैंक 32 है, मुंबई की रैंक 36 है। लास्ट जो रैंक है 46 की वो न्यूयॉर्क है, और सबसे टॉप पे कौन है, शेंजेन है, ठीक है ना, Shenzhen. Next news, India France Australia hold first ever trilateral foreign minister dialogue in London. तो ये एक इंटरनेशनल न्यूज है और इंटरनेशनल न्यूज से भी हमारे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अभी हाल ही में अगर बात करें इंडिया फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया की ट्राइलेटरल फॉरेन मिनिस्टर डायलॉग हुआ। इसका मतलब क्या हुआ कि इंडिया फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के जो फॉरेन मिनिस्टर है उनकी मीटिंग हुई है। कहां पर हुई उनकी मीटिंग? लंदन में हुई है। और ये जो इंडिया ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस के फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग हुई है पहली बार हुई है, पहली बार ये ट्राइलेटरल है, ठीक है, trilateral foreign, foreign minister meeting है।
ठीक है, कहां पर हुई? लंदन में हुई है, on the sideline of the G seven foreign minister meeting. तो अभी अगर बात करें लंदन में ही जी सेवन, जी सेवन यानी ग्रुप सेवन, ग्रुप सेवन एक अगर बात करें एक ग्रुप है कंट्रीज का जो 1975 में फाउंड हुआ था। तो जी सेवन कंट्रीज की मीटिंग थी, कहां पर थी? लंदन में थी। और तो साइड, साइड बाय साइड अगर बात करें इंडिया, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया ने भी अपना यहाँ पर एक ट्राइलेटरल मीटिंग कर ली फॉरेन मिनिस्टर की। ठीक है, देख लेते हैं इस मीटिंग के बारे में थोड़ा और। हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं यानी फॉरेन मिनिस्टर हैं, उनका नाम है डॉक्टर एस जयशंकर। नाम याद रख लीजिएगा, पेपर में पूछा जाता है कि कंट्री के फॉरेन मिनिस्टर कौन है, तो एस जयशंकर हैं। फ्रांस के जो मिनिस्टर हैं for Europe and foreign affairs जो हैं वो हैं मिस्टर जीन्स यूवेस ले ड्राइन। इतना नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। और ऑस्ट्रेलिया के जो मिनिस्टर है फॉरेन मिनिस्टर, उनका नाम है सीनेटर मैरिस पाइने। ठीक है, हम न्यूज को पढ़ रहे हैं बट इंपॉर्टेंट नहीं है उतना ज्यादा ये नाम। ये एक नाम इंपॉर्टेंट है, वो है एस जयशंकर। ठीक है, तो ये सारे के सारे जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं अपनी अपनी कंट्री के, उन्होंने वो यहाँ पर मिले। The France India Australia trilateral meet launch in September 2020। तो ये जो, अ, you know, ये, ये जो फ्रांस इंडिया ऑस्ट्रेलिया की जो ट्राइलेटरल मीट है, ये एक्चुअली जो फॉरेन सेक्रेटरीज होते हैं ना, फॉरेन हर एक मिनिस्ट्री का एक सेक्रेटरी होता है, तो फॉरेन सेक्रेटरीज जो होते हैं उनकी मीटिंग हुई थी सितंबर 2020 में। फॉरेन जो सेक्रेटरीज होते हैं उनकी मीटिंग सितंबर 2020 में हुई थी। तो उन्होंने ये जो मीटिंग है वो ऑर्गेनाइज करी थी कि हम एक साल बाद क्या करेंगे, जो फॉरेन मिनिस्टर है उनकी मीटिंग होगी, हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर है उनकी मीटिंग होगी। तो यही लिखा है at foreign secretary levels but has but has been elevate, elevated to ministerial level within 1 year. देखिए लिखा ना कि फॉरेन सेक्रेटरीज की मीटिंग हुई सितंबर 2020 में और एक साल के अंदर ही अगर बात करें जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन कंट्रीज के उनकी मीटिंग हुई। और ये जो मीटिंग हुई है ये तीन प्रायोरिटीज रहे हैं इनके, क्या क्या प्रायोरिटीज रही हैं। It has three joint priorities which are maritime security, environment और मल्टीलेटरलिज्म। तो वही बात है कि कॉमन मुद्दे होते हैं, उन मुद्दों पर यहाँ पर मीटिंग होती है कि हम इन मुद्दों पर, अ, एक टीम बनाकर कार्य करेंगे। ठीक है, तो the G seven foreign minister meeting is the first in person meeting of foreign minister of the grouping amid pandemic with the last such meeting take place in 2019। ठीक है, तो 2019 के बाद ये जी सेवन की मीटिंग हो रही है। ठीक है, जी सेवन कंट्रीज की बात हो रही है, ठीक है ना, जी सेवन के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं उनकी बात हो रही है। इंडिया, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया की पहली मीटिंग थी। जी सेवन ग्रुप में अगर बात करें तो इंडिया इसका मेंबर नहीं है, इंडिया मेंबर नहीं है, ध्यान से सुनिएगा, इंडिया जी सेवन कंट्रीज का मेंबर नहीं है। कौन कौन जी सेवन कंट्रीज के मेंबर हैं? जी सेवन कंट्रीज के मेंबर हैं Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स। देखिए यहाँ लिखा भी है the host nation UK, UK इस बार होस्ट कर रहा है, इस बार जितनी भी मीटिंग होंगी जी सेवन कंट्रीज की। अभी जी सेवन की जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं उनकी मीटिंग जून में होने वाली है। जो जी जो जी सेवन कंट्रीज के पीएम है उनकी मीटिंग जून में होने वाली है और उसे होस्ट करेंगे यूके के जो पीएम है बोरिस जॉनसन वो। तो यूके ही इस बार क्या कर रहा है, जी सेवन कंट्रीज को होस्ट कर रहा है। तो ये आपको आ, अपने दिमाग में थोड़ा इसे इंपॉर्टेंट मार्क करना है कि जी सेवन कंट्री को इस बार जो होस्ट कर रहा है 2021 में, हर साल क्या होता है कि जो कंट्री है वो अलग-अलग होस्ट कर रही होती हैं, ठीक है। तो इस बार जो होस्ट कर रहा है यूके कर रहा है। जनरली जितनी भी जो मेंबर कंट्रीज हैं उन्हीं मेंबर कंट्रीज में से कोई एक कंट्री क्या होता है हर साल होस्ट कर रही होती है। तो इस बार जो होस्ट कर रहा है कौन कर रहा है, यूके कर रहा है। और यूके ने इंडिया को इन्वाइट किया था इसमें, ऑस्ट्रेलिया को इन्वाइट किया था, साउथ कोरिया को इन्वाइट किया था, साउथ अफ्रीका को किया था, and the secretary general of association of South East Asian nation, तो आसियान के जो सेक्रेटरी जनरल है उन्हें भी इन्वाइट किया था to be the part of this meet. Clear है? तो आई होप आपको ये न्यूज़ क्लियर हो रही होगी। एक बार मैं रिवाइज करा देता हूँ। न्यूज़ में ये बोल रहा है कि जी सेवन कंट्रीज की मीटिंग हो रही है लंदन में। ये जी सेवन कंट्रीज के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं उनकी मीटिंग हो रही है, ठीक है। और इंडिया को इनवाइट किया गया, ऑस्ट्रेलिया को इनवाइट किया गया। तो इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस ने मिलकर अपने फॉरेन मिनिस्टर की अलग से मीटिंग करी, कुछ कुछ कॉमन मुद्दों पर अपने अलग से मीटिंग करी। तो ये इंडिया और फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया की पहली फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग थी। और जी सेवन कंट्रीज की जो फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग हो रही है ये 2019 के बाद से हो रही है। इस साल जी सेवन कंट्रीज की जितनी भी जो मीटिंग होंगी, चाहे वो फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग हो, चाहे वो प्रधानमंत्री की मीटिंग हो, चाहे वो डिफेंस मिनिस्टर की मीटिंग हो, उसे जो होस्ट करेगा वो यूके करेगा। कौन करेगा? यूके करेगा। तो इस बात को आपको याद रखना है दिमाग में कि जी सेवन कंट्रीज को कौन होस्ट करेगा, यूके करेगा। जी सेवन कंट्रीज में टोटल सात कंट्री हैं और इंडिया इसका मेंबर नहीं है। क्लियर है? तो आई होप इतनी सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम यहाँ बात कर लें कि अगर हमसे पेपर में पूछा जाए जी सेवन कंट्रीज के बारे में, तो हम जी सेवन कंट्रीज को किस तरीके से याद करें, किस तरीके से क्या ट्रिक होगी जी सेवन कंट्रीज के याद करने की। देखिए सबकी ट्रिक अपनी अलग-अलग होती है। मैंने एक ट्रिक बनाई हुई है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, जिससे आप यूज कर सकते हैं, वरना अगर आप चाहें तो आप भी कोई अपनी ट्रिक बना सकते हैं। मैंने जो एक ट्रिक बनाई है वो ये बनाई है, गोपाल, एक, एक सेंटेंस ले लिया, गोपाल इज, ठीक है ना, गोपाल इज जॉगिंग, ये मैं जो फर्स्ट लेटर ले रहा हूं कैपिटल के ले रहा हूं, ठीक है, jogging carrying of, carrying of two umbrella, two umbrella. तो एक ही मैंने एक सेंटेंस एक अपने याद करने के उससे बना लिया कि Gopal is jogging carrying of two umbrella. अब इसकी अगर हम बात करें जो फर्स्ट लेटर है जो कैपिटल में मैंने लिखे हैं, G for Germany, आई से क्या हो जाएगा? इटली। जे से क्या हो जाएगा? जापान। सी से क्या हो जाएगा? कनाडा। ठीक है, अब यहाँ पे ओ से कुछ नहीं है, ओ को मैंने स्मॉल रखा था। एफ की अगर बात करें, एफ से क्या हो जाएगा? फ्रांस। और ये जो टू अम्ब्रेला है, ये टू यू है, और ये जो टू यू हो जाएंगे वो कौन से हो जाएंगे? एक यूके हो जाएगा हमारा और एक हो जाएगा यूएस। ठीक है, तो इस ट्रिक को आप याद कर सकते हो या आप अपनी कोई ट्रिक बनाना चाहे तो बना सकते हो। मैंने जो ट्रिक बनाई इसे भी आप यूज कर सकते हो। Gopal is jogging carrying of two umbrella, एक सिंपल सा सेंटेंस है, Gopal is carrying of two umbrella. अब इसमें अगर बात, Gopal is jogging carrying of two umbrella, ठीक है, Gopal is jogging carrying of two umbrella. अब इसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक हो सकती है, बट एक सेंटेंस है, एक, एक, एक आदमी को ले लिया, वो, वो जॉगिंग कर रहा है और क्या कैरी किए हुए, दो अम्ब्रेला कैरी किए हुए हैं। ठीक है, तो उसे मैंने इस तरीके से लिख दिया कि जिससे मेरे वो सात वर्ड निकल के आ जाए कि जो भी मतलब कि कोई भी मिस ना हो। Gopal is jogging carrying of two umbrella. तो I hope ये आपको ये ट्रिक शायद पसंद आई हो। अगर ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज थम्स अप कर दीजिएगा, सेशन को लाइक कर दीजिएगा और हमारे सेशन को शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, तो ये देखिए इस तरीके से जो पहले कैपिटल लेटर हैं, जर्मनी, आई से इटली, जे से जॉगिंग, सॉरी जे से जापान, सी से कनाडा, एफ से फ्रांस और टू अम्ब्रेला यूके और यूएस है। और यूके इस साल क्या कर रहा है? होस्ट कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये, ये देखिए आसियान कंट्री के सेक्रेटरी जनरल को भी यहाँ पे इनवाइट किया गया। तो मैं एक आपको एक और ट्रिक बना, बताना चाह रहा हूँ। यहाँ पर आसियान के बारे में सुना होगा आप लोगों ने, आसियान भी एक ग्रुप है, जैसे जी सेवन ग्रुप है वैसे आसियान भी एक ग्रुप है। आसियान का फुल फॉर्म है association of South East Asian nation. ठीक है, इसमें टोटल टेन मेंबर्स हैं, इसमें टोटल टेन मेंबर्स हैं। इसमें कितने मेंबर्स हैं? टेन मेंबर्स हैं। और आसियान का भी जो मेंबर है इंडिया नहीं है, इंडिया आसियान का मेंबर नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर बात करें, इसकी एक ट्रिक मैंने ये बनाई थी, M B B S P V T L I C. तो एम से स्टैंड फॉर मलेशिया, ठीक है, बी से ब्रूनी, ब्रूनी एक कंट्री है, फिर बी से मैंने यहाँ पे बर्मा ले लिया। अब ऑब्वियस ही बात है कि बर्मा का नाम चेंज हो गया, क्या हो गया, म्यांमार हो गया। बट यहाँ पे ट्रिक में वो मुझे याद रहता हमेशा। S stand for Singapore, P stand for Philippines, ठीक है, V stand for Vietnam, T stand for Thailand, L stand for Laos, I stand for Indonesia और सी स्टैंड फॉर कंबोडिया। ठीक है, और अगर बात करें आसियान का जो हेडक्वार्टर है वो इंडोनेशिया में ही है। ठीक है ना, इंडोनेशिया की जो कैपिटल है क्या है? जकार्ता, वहीं पर इसका हेडक्वार्टर है। तो आप इस तरीके से याद कर सकते हो M B B S P V T L I C. तो ये वर्ड मुझे याद रहते हैं M B B P, M B B S P V T L I C, और इस एक दो बार रिपीट करने से वो याद हो जाते हैं और दिमाग में बच जाते हैं। तो इस तरीके से आप इन दोनों ट्रिकों से आप जी सेवन और आसियान कंट्रीज के जितने मेंबर हैं उनके जो भी कंट्रीज हैं उन्हें अच्छे से याद कर सकते हो। ठीक है, आई होप ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भी आपको पता ही होगा तमिलनाडु में इलेक्शन हुए थे और तमिलनाडु के जो नए चीफ मिनिस्टर बने उनका नाम क्या है? एम के स्टालिन। ठीक है, तो एम के स्टालिन का फुल फॉर्म है मुथुवल करुणानिधि स्टालिन। तो आप एम के स्टालिन ही याद रखो। Has sworn in chief minister of Tamil Nadu, तो इन्हें चीफ मिनिस्टर बनाया गया कहाँ का? तमिलनाडु का। और इन्हें जो शपथ दिलाई है वो वहाँ के जो गवर्नर हैं, ऑब्वियसली बात है जो राज्य होते हैं, स्टेट होते हैं, स्टेट के जो गवर्नर होते हैं वो वहाँ के चीफ मिनिस्टर को शपथ दिलाते हैं। तो उनके जो चीफ मिनिस्टर को शपथ दिलाई है वो, वो दिलाई है बनवारी लाल पुरोहित ने। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो तमिलनाडु के जो गवर्नर हैं कौन है? बनवारी लाल पुरोहित हैं, और उन्होंने वहाँ के नए चीफ मिनिस्टर को शपथ दिलाई है। साथ ही साथ 33 कैबिनेट कलीग्स हैं उन्हें भी शपथ दिलाई है। Stalin is the president of Dravida Munnetra Kazhagam, यानी डीएमके पार्टी है उसके ये प्रेसिडेंट हैं, and led the party to win the 2021 assembly election with a landslide victory, gaining 159 seat out of 234 seat. तो 234 सीटों में से 159 सीट इन्होंने जीती हैं। आज the 68 year old Stalin is the 8th chief minister of the state. जो स्टालिन है वो 68 इयर्स के हैं और ये 8वें चीफ मिनिस्टर हैं। कौन से नंबर के हैं? 8वें चीफ मिनिस्टर हैं। It is his stint as CM he is the oldest first time chief minister in the history of Tamil Nadu. तो ये तमिलनाडु के सबसे ओल्डेस्ट चीफ मिनिस्टर है in the term of age. He replace Edappadi K Palaniswami. तो अगर बात करें इन्होंने किसे रिप्लेस किया? एडप्पी के पलनीस्वामी को रिप्लेस किया है, जो all India Anna Dravida Munnetra Kazhagam party से थे। ठीक है ना, ए I D M K party से थे और ये डी एम के पार्टी से हैं। ठीक है, तो आपको याद रखना है डी एम के पार्टी के जो प्रेसिडेंट हैं वो प्रेसिडेंट थे वो कौन थे? एम के स्टालिन, और वही क्या बने हैं कंट्री उस स्टेट के तमिलनाडु, तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर बने हैं। ठीक है, आई होप ये क्लियर होगा। बात कर लें तमिलनाडु की, ऑब्वियसली बात है कैपिटल तो सबको पता होगी, तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई है। ठीक है, चलिए आगे अगर हम बात करें next, N Rangaswamy sworn in as the chief minister of Puducherry for record fourth time. तो अभी अगर हम बात करें हाल ही में पुडुचेरी में भी इलेक्शन हुए थे और पुडुचेरी के जो नए चीफ मिनिस्टर बने हैं उनका नाम क्या है? एन रंगास्वामी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, chief minister of West Bengal, chief minister of Tamil Nadu, chief minister of Puducherry, जहां जहां नए चीफ मिनिस्टर बने हैं उनके आपको नाम याद रखने पड़ेंगे। तो एन रंगास्वामी जो है हाल ही में चीफ मिनिस्टर बने हैं और ये चौथी बार बने हैं। देख ले, देख लेते हैं इनके बारे में डिटेल्स क्या दी गई हैं। तो ये किस पार्टी से हैं? ये हैं ऑल इंडिया एनआर कांग्रेस से हैं।
फाउंडर एंड लीडर हैं। ये, ये पार्टी जो का जो स्थापना करी थी इन्होंने करी थी, ऑल इंडिया एनआर कांग्रेस, और एन रंगास्वामी इसके लीडर हैं। Has been sworn as the chief minister of the union territory Puducherry. तो यूनियन टेरिटरी पुडुचेरी के ये फोर्थ चीफ मिनिस्टर बने हैं। N Rangaswamy was administered the oath, इन्हें जो शपथ दिलाई है वो वहाँ की लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जिनका नाम है तमिली, तमिलिसाई सौंदरराजन। तो आ, आपको पता ही होगा जो यूनियन टेरिटरीज होती हैं वहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, और पुडुचेरी के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनका नाम तमिलिसाई सौंदरराजन है। और तमिलिसाई सौंदरराजन ही अगर हम बात करें, ये आंध्र प्रदेश की भी क्या है गवर्नर, सॉरी आंध्र प्रदेश बोल रहा हूँ, हाँ शायद आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश की गवर्नर है, ठीक है, चेक कर लीजिएगा, आंध्र प्रदेश की गवर्नर है। ये एडिशनल चार्ज लिए हुए हैं पुडुचेरी का। तो इन्होंने शपथ दिलाई है किसे, एन रंगास्वामी को। ये 71 ईयर ओल्ड हैं। ये अगर बात करें 2001 से लेकर 2008 तक चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, फिर 2011 से लेकर 2016 तक चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। It will be the first time that Rangaswamy will be heading a coalition cabinet National Democratic Alliance. तो ये पहली बार हो रहा है कि इन्होंने एनडीए के साथ अलायंस किया और एनडीए के साथ अलायंस करके यहाँ पर आ, पार्टी बनाई है, ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर होगा। तो पुडुचेरी की जो कैपिटल है वो हमें पता ही है, पौंडीचेरी है, और वहाँ की लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, तमिली तमिलिसाई सौंदरराजन, और वहाँ के चीफ मिनिस्टर नए कौन है, N Rangaswamy. Next news, sixty first raising day of BRO celebrated on seventh May 2021। अभी हाल ही में 7 मई को इकसठवां रेजिंग डे मनाया गया। रेजिंग मतलब कि ये रेजिंग डे का मतलब होता है कि इस डे को ये स्थाप-, स्थापित हुआ था। तो 7 मई 1960 में, 7 मई 1960 में बीआरओ की स्थापना हुई थी, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात करें, जितने भी जो बॉर्डर के आसपास कंस्ट्रक्शन होते हैं वो बीआरओ ही करता है। आप लोगों ने अटल टनल का नाम सुना होगा, अटल टनल, अटल टनल का नाम सुना होगा। और ये जो अटल टनल है वो बीआरओ ने ही बनाया था। लास्ट ईयर बड़ा न्यूज में था अटल टनल, ठीक है, जो रोहतांग पास के, रोहतांग पास पर ही है अटल टनल, जो आपका मनाली से लद्दाख को कनेक्ट करता है, ठीक है। तो ये अटल टनल जो है ये बीआरओ ने बनाया था, और जितना भी जो कंस्ट्रक्शन बॉर्डर के पास होता है वो बीआरओ ही करता है। तो बीआरओ का फुल फॉर्म क्या है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। और इसने भी हाल ही में अपना सिक्सटी फर्स्ट रेजिंग डे मनाया 7 मई को। BRO develop and maintain road network in India's border area and friendly neighbouring countries, ठीक है। और बस यही आपको याद रखना है। बाकी अगर बात करें इसके जो, अ, इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के, उनका नाम है लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी, ठीक है ना। Lieutenant general Rajiv Chaudhary is the incumbent director general of border road organisation, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी पड़ेगी। ये कब स्थापित हुआ था? 7 मई 1960 में हुआ था। और अभी अपना कौन सा रेजिंग डे बनाया? Sixty first. तो पेपर में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बीआरओ ने 2021 में अपना कौन सा रेजिंग डे सेलिब्रेट किया, तो इकसठवां रेजिंग डे सेलिब्रेट किया। ओके, आगे World Red Cross and Red Crescent Day 8 मई को ऑब्जर्व किया गया। अभी हाल ही में 8 मई को वर्ल्ड रेड क्रॉस और red red crescent day observe किया गया। तो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे जो मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है देख लेते हैं। The day aim to celebrate the principle of International Red Cross and Red Crescent movement to reduce the suffering of people and enabling them to lead a dignified life with independence, humanity, impartiality, universality, unity and neutrality. तो जनरली सोशल वेलफेयर की बारे, अ, की, की स्थापना करने के लिए जनरली जो रेड क्रॉस है ये सोशल वेलफेयर ह्यूमैनिटेरियन को शो करता है, ठीक है ना। Humanitarian, fundamental rights, fundamental duties, इन सारी चीजों को शो करता है कि एक डिग्निफाइड लाइफ पर्सन जी सके अपने लिए, ठीक है। तो इस बार की थीम क्या है? थीम क्या है World Red Cross and Red Crescent Day की? अनस्टॉपेबल। क्या है? अनस्टॉपेबल। थीम इंपॉर्टेंट होती है, मैंने अपने पिछले सेशन में भी कई बार बताया कि थीम हमारे एग्जामिनेशन पूछी जाती है, आपको याद रखनी होती है कि ये 8 मई को कौन सा डे मनाया गया और थीम क्या रही उस डे की। The day also mark the anniversary of the birth of Henry Dunant. तो हेनरी डुनांट अगर बात करें, एक ह्यूमैनिटेरियन थे, एक बिजनेस पर्सन थे बहुत बड़े, और उन्होंने ही रेड क्रॉस की स्थापना करी थी। Who was the founder of International Committee of the Red Cross? ठीक है, ये इंटरनेशनल कमेटी जो थी रेड क्रॉस की, उसके फाउंडर रही थे हेनरी डुनांट, और इन्हें ये पहले पर्सन थे जिन्हें नोबेल पीस प्राइज मिला था। ठीक है, नोबेल पीस प्राइज इन्हें 1901 में मिला था। तो ये पहले पर्सन है जिन्हें 1901 में सबसे पहले नोबेल पीस प्राइज मिला था, हेनरी डुनांट। ये एक ह्यूमैनिटेरियन और बिजनेस पर्सन थे। ठीक है, तो उन्होंने ये डे ऑब्जर्व किया था। मतलब उनके मतलब उनकी उन्होंने ये डे किया, उन्होंने इस 8 मई को उनका बर्थ एनिवर्सरी होती है और 8 मई को ये डे हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, वर्ल्ड थैलेसीमिया डे। थैलेसीमिया एक बीमारी होती है जिसमें अगर बात करें जिन लोगों को खून की कमी होती है, ठीक है ना, तो उन, उनको ये थैलेसीमिया बोला जाता है। थैलेसीमिया बीमारी रहती है, देख लेते हैं इसके बारे में। World Thalassemia Day is celebrated on 8 May every year to commemorate the thalassemia victim and to encourage those who struggle to live with the disease. Theme क्या है? थीम है addressing health inequality across the global thalassemia community. तो क्या थीम है? Addressing health inequality across the global thalassemia community. ठीक है, Thalassemia is, is an inherited blood disorder which is characterized by less hemoglobin and lesser than normal blood cell. तो बहुत सारे लोग होते हैं जिनमें खून की कमी होती है और उनकी ग्रोथ उस तरीके से नहीं हो पा रही होती है और उनका हीमोग्लोबिन हमेशा कम रहता है। A person suffering from thalassemia has at least one of the parent as carrier of the disease. तो तो यहाँ पर अगर बात करें ये पेरेंट से पास होता है। देन अगर बात करें Meghan Markle first children book the bench to be release, तो एक, अ, इंटरनेशनल ऑथर हैं मेघान मार्कल, इन्होंने पहली, अ, चिल्ड्रन बुक एक लॉन्च करी है जिसका नाम है द बेंच, लिखी है इन्होंने, और ये जो रिलीज होगी जून 2021 में होगी। The book is a narration about the relationship between Prince Harry and their son Archie's on his father day after Archie birth. ये सारी चीजें आप लोगों को, अ, नहीं ज्यादा ध्यान रखनी है, आपको ये पता होना चाहिए कि द बेंच जो अभी हाल ही में एक बुक लिखी गई है बच्चों के लिए, ये किसने लिखी है? ये मेगान मार्कल ने लिखी है और इसे पब्लिश कौन कर रहा है? रैंडम हाउस चिल्ड्रन बुक कर रहा है। तो जनरली अगर बात करें जो भी नेशनल लेवल पे या इंटरनेशनल लेवल पे कोई भी बुक रिलीज होती है उनसे हमारे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जो भी बुक नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, न्यूज़ पे, उसे हमें कवर करना होता है, उस बुक का नाम और उसके ऑथर का नाम, ठीक है। Time of remembrance and reconciliation for those who lost their lives during the Second World War, ठीक है। तो 8 से 9 मई को, 8 और 9 मई दोनों को ही अगर बात करें, हम रिमेम्बरेंस और रिकंसाइलेशन डे मनाते हैं जिन्होंने अपनी सेकेंड वर्ल्ड वॉर पे जान गंवाई। तो आप लोगों को पता ही होगा जो second world war, second world war हुआ था, ये आपका हुआ था सितंबर उन्नीस सौ नाइनटीन थर्टी नाइन से लेके सितंबर 1945 तक, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे, ऑब्वियस सी बात है, वर्ल्ड वॉर हुआ था तो बहुत सारी कंट्री में के बहुत सारे जो सोल्जर्स हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, उनकी ऑब्वियस सी बात है वो सेक-, उन्होंने उनका, अ, उन्होंने अपनी कंट्री के लिए सेक्रीफाइस किया था। तो वही बात है कि उनकी रिमेम्बरेंस के लिए ये डे ऑब्जर्व किया जाता है। ये और ये जो डे रखा है यूएन ने रखा है, यूनाइटेड नेशन ने। यूनाइटेड नेशन ने लिखी, अ, United Nation General Assembly had declared 8 to 9th May as time of remembrance and reconciliation for those who lost their life during the Second World War. The two-day observance was des-, uh, designated by United Nations General Assembly on 22nd November 2004. तो 2004 में इन्होंने अनाउंस किया था कि हम 8 और 9 मई को दोनों को ही रिमेम्बरेंस और रिकंसाइलेशन डे मनाएंगे, जिनकी जो जानें हैं वो सेकंड वर्ल्ड वॉर में गई हैं, जिन सोल्जर्स के, या सोल्जर्स भी बोल रहे हैं या सिविलियंस की भी, बहुत सारे सिविलियंस की भी जान गई थी, ठीक है। The it urges all member state organization of United Nations system, non-governmental organization, individual to pay tribute to the all the victim of World War Second. तो जितने भी विक्टिम्स हैं, चाहे वो सोल्जर थे चाहे वो सिविलियन थे, उन सबको जनरली ट्रिब्यूट देने के लिए ये डे ऑब्जर्व किया जाता है। क्लियर है? तो आई होप आप लोगों को आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर सेशन पसंद आया हो तो प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए have a good day, thank you.